जो विज्ञापन था वह जारी कर दिया गया है। देखिए बिहार लोक सेवा आयोग कुल जो पोस्ट निर्धारित किया गया है वह एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ है। ठीक है दोस्तों, और इसमें एक से पाँच के शिक्षकों के लिए टोटल जो पद है वह उनासी हज़ार नौ सौ तैंतालीस है। ठीक है दोस्तों, और इसमें आप लोग ये भी देख सकते हैं, पूरा क्लियर कर दिया गया है कि श्रेणी एवं सेवा के अधीन वर्ग जो होगा वह विद्यालय अध्यापक और राजपत्रित होगा। वेतनमान जो है, मूल वेतन जो पहले से भी कहा गया था वह पच्चीस हज़ार रहेगा और अन्य जो भत्ते हैं वो मिलेंगे। अस्थायी एवं नई पेंशन योजना के नियम अनुसार अनुमान्य होगा और परीक्षमान अवधि जिसको प्रोग्रेशन पीरियड कहा जाता है दो वर्ष का होगा। अगर इस बीच में कुछ अति होता है, संतोषजनक नहीं होता है परिवीक्षा अवधि, तो एक वर्ष के लिए बढ़ाया भी जा सकता है। ठीक है दोस्तों, नौ से दस के लिए अलग अलग विषयों के लिए सीटों की कुल संख्या भी दे दी गई है। देखिए दोस्तों, हिंदी में कितने सीट रहेंगे? हिंदी हिंदी में कुल जो पद रहेंगे वह चौवन सौ छियासी रहेंगे। ठीक है दोस्तों, अंग्रेजी में जो कुल पद रहेंगे वो चौवन सौ पच्चीस रहेंगे। उसके बाद देखिए दोस्तों, विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान सबके लिए चौवन सौ पच्चीस सीट ही निर्धारित किया गया है। ठीक है दोस्तों, आगे हम लोग आते हैं संस्कृत। संस्कृत के लिए जो है सीटों की संख्या, कुल संख्या जो है वो अट्ठाईस सौ उनचालीस निर्धारित की गई है। जबकि उर्दू के लिए देखिए दोस्तों, उर्दू और उर्दू के लिए सीट जो है टोटल सीट वह तेईस सौ है। ठीक है दोस्तों, आगे हम लोग देखेंगे अरबी, फारसी, बंगला। देखिए दोस्तों, अरबी के लिए दो सौ, फारसी के लिए तीन सौ और बांग्ला के लिए इक्यानवे पोस्ट दिया गया है। और टोटल जो है हाई स्कूल नाइन्थ और टेंथ के जो वैकेंसी आएगी टोटल वह होगी बत्तीस हज़ार नौ सौ सोलह। ठीक है दोस्तों, और इसमें भी दिया गया है जो पहले से भी बताया गया था कि हाई स्कूल के शिक्षक जो बनेंगे उनका मूल वेतन जो होगा वह थर्टी वन थाउजेंड यानी इकतीस हज़ार होगा और इसके साथ जो भी आवश्यक भत्ते होंगे वो भी मिलेंगे। अस्थायी एवं नई पेंशन योजना के नियमानुसार अनुमान्य होगा। इसमें भी परीक्षमान अवधि जो होगा, परिवीक्षा अवधि जिसको कहा जाता है, वह दो वर्ष का ही होगा, दो वर्ष का होता ही है और उस बीच में अगर संतोषजनक नहीं पाया जाता है एक वर्ष के लिए बढ़ाया जाएगा। अब देखिए दोस्तों, उच्च माध्यमिक के लिए भी विस्तार से दिया गया है। आप लोग आयोग का वेबसाइट B P S C dot Bihar dot nic in पर जा कर के क्या कर सकते हैं, इस पी डी एफ को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और इलेवन ट्वेल्व के लिए भी विस्तार से दिया गया है कि किस विषय में कितने कुल पद होंगे। यहाँ वर्णन कर दिया गया है कि किस विषय में कितने कुल पद होंगे। ठीक है दोस्तों, आगे हम लोग बढ़ते हैं। ये भी उसी ग्रुप का है। और दोस्तों क्लास इलेवन एंड ट्वेल्व के शिक्षक बनने के लिए आपका मूल वेतन जो होगा वह बत्तीस हज़ार होगा और अन्य भत्ते भी मिलेंगे और परीक्षा अवधि जो होगी वह दो वर्ष की ही होगी। अब देखिए दोस्तों, प्राथमिक विद्यालय के मूल कोटि के विद्यालय अध्यापक तथा माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय अध्यापक के लिए विषयवार आरक्षण रोस्टर समेकित रूप से आयोग के वेबसाइट पर दे दिया गया है। विज्ञापित रिक्तियों की संख्या औपबंधिक है जो घट बढ़ सकती है, यानी कि जो विज्ञप्ति प्रकाशित की गई है वह उसमें उतार चढ़ाव भी आ सकता है, घटने बढ़ने की भी संभावना है। ठीक है दोस्तों, विद्यालय अध्यापक के मूल कोटि कक्षा एक से पाँच के पदों पर न्यूनतम नियुक्ति हेतु शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक योग्यता जो है वो भी दे दिया गया है। एक से पाँच के शिक्षक बनने के लिए देखिए विस्तार से दिया गया है कि पचास परसेंट जो है उच्चतर माध्यमिक यानी इंटर में होना चाहिए। अगर आप आरक्षित वर्ग से आते हैं तो आपको पाँच वर्ष का छूट मिलेगा, यानी पैंतालीस परसेंट चाहिए। ठीक है दोस्तों, आप डीएलएड किए हो या बीएड किए हो कोई दिक्कत नहीं है। आगे इसमें कहा गया है कि एक से पाँच के अगर शिक्षक आप बनते हैं तो आपको छः माह का एक ब्रिज कोर्स करना होगा, जो सवैतनिक होगा। जब आप ब्रिज कोर्स करेंगे तो उसको अलग से मतलब पैसा नहीं काटा जाएगा, वह सवैतनिक है, यानी वेतन भी मिलेगा और ट्रेनिंग भी होगी सरकार के माध्यम से। ठीक है दोस्तों, और उसके बाद है कि एक से पाँच के जो शिक्षक बनने के लिए जो आरक्षण कोटि के उम्मीदवार है उनको पाँच परसेंट का क्या कर दिया गया है, छूट दिया गया है। नाइन टू टेन के लिए शिक्षक बनने के लिए बीएड होना चाहिए, स्नातक plus BEd plus S T E T paper one pass होना अनिवार्य है, तभी जाकर आप क्या कर सकते हैं, आप हाई स्कूल के शिक्षक बन सकते हैं। जबकि इलेवन एंड ट्वेल्व के शिक्षक बनने के लिए आपको पीजी यानी स्नातकोत्तर प्लस बीएड और S T E T paper two जो 2019 में आयोजित की गई थी, वह परीक्षा अगर आप पास है तो आप क्या कर सकते हैं, कॉलेज के शिक्षक बन सकते हैं, यानी इलेवन ट्वेल्व के शिक्षक बन सकते हैं। आगे है दोस्तों कि अगर आप कंप्यूटर विज्ञान विषय का शिक्षक बनना चाहते हैं तो उसके लिए भी सभी तरह की आवश्यक बातें दे दी गई हैं, जिसको आप लोग वेबसाइट से डाउनलोड करके विस्तार से इसको देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और जो कॉमर्स का अभी जो एस टी ई टी हुआ है उसका रिजल्ट भी अभी नहीं आया है, उनके लिए भी स्पष्ट कर दिया गया है कि वो भी इस परीक्षा में भाग लेंगे और ए पी सी अकाउंटेंसी या बिजनेस स्टडी चुन सकते हैं। आगे है दोस्तों कि प्राथमिक शिक्षक के लिए सी टी ई टी का पेपर वन, पेपर वन जो होता है वन टू फाइव के लिए होता ही है, या बी टी ई टी जिसको Bihar teacher eligibility test, C T E T का मतलब हुआ central teacher eligibility test. Paper one अगर पास है तो ही आप शिक्षक बन सकते हैं। माध्यमिक विद्यालय के अध्यापक के लिए आपको S T E T paper one pass होना होगा, जबकि उच्च माध्यमिक के लिए S T E T paper two उत्तीर्ण होना होगा। जो भी शिक्षक वर्ष 2012 के पूर्व से कार्यरत है उनको सिर्फ दक्षता परीक्षा उत्तीर्णता का प्रमाण पत्र देना होगा, शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्णता उनके लिए अनिवार्य नहीं होगा। सबसे बड़ी बात है कि उम्र की गणना तो 1 अगस्त 2023 से ही होगी, जबकि शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक जो भी हम कागजात देंगे वो सारे कागजात का जो कट ऑफ डेट है वह 31 अगस्त 2023 है, जो बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद इसमें आयु से संबंधित भी है कि किस कैटेगरी को कितना उम्र तक होंगे तो उनको मौका मिलेगा। देखिए, अनरिजर्व जो है सैंतीस वर्ष चाहिए, पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए चालीस वर्ष है, जबकि अनुसूचित जाति जनजाति के लिए बयालीस वर्ष है। आयु सीमा में छूट भी दी गई है, जो एक आठ दो हज़ार तेईस को आधार मानकर दी होगी, जो दस वर्षों की होगी। ठीक है दोस्तों, आगे सिलेबस के बारे में पहले भी बताया गया था कि भाषा विषय का जो सौ नंबर का होगा वह पच्चीस इंग्लिश और पचहत्तर हिंदी होगा, जबकि एक सौ बीस में जो मेन पेपर लेंगे वह होगा और उसके साथ एक जीके जीएस का होगा पेपर, जिसे भी परीक्षा देना होगा। जिसे पहले डेढ़ सौ क्वेश्चन दो घंटे में जवाब देना था, अब उसको एक सौ बीस क्वेश्चन और एक सौ बीस मिनट कर दिया गया है। ठीक है दोस्तों, और उसी तरह हम लोग आगे बढ़ेंगे और इसमें एक बात स्पष्ट विज्ञापन में कर दिया गया है कि इसमें साक्षात्कार यानी इंटरव्यू नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, मेधा सूची के बारे में भी क्लियर किया गया है कि लिखित परीक्षा के परिणाम के आधार पर आयोग सफल अभ्यर्थियों की औपबंधिक मेधा सूची तैयार करेगा। लिखित परीक्षा वस्तुनिष्ठ के कुल प्राप्तांक समान होने की स्थिति में पहले उम्र तथा उम्र में समानता होने पर देवनागरी लिपि में वर्णमाला के अनुसार वर्णमाला के अनुसार नाम वाले उम्मीदवार को वरीयता दी जाएगी। प्रकाशित विज्ञापन में एक से अधिक अध्यापक पदों के लिए आवेदन देने की स्थिति में अपनी निर्धारित शैक्षणिक योग्यता एवं उम्र अनुरूप ही संवर्गों की प्राथमिकता अंकित करते हुए एक ही ऑनलाइन आवेदन समर्पित करेंगे। सभी अभ्यर्थियों को अर्हता के अनुसार विद्यालय अध्यापक के विभिन्न श्रेणियों की अधिमानता ऑनलाइन आवेदन में दर्ज की जानी है। मेधा क्रम के अनुसार सफल अभ्यर्थियों के द्वारा विद्यालय अध्यापक के लिए दी गई अधिमानता एवं रिक्ति की उपलब्धता के आधार पर एक पद ही आवंटित किया जाएगा। अगर एक से अधिक भी आप फॉर्म भरते हैं लेकिन आपको एक ही पद पर जॉब मिलेगा। और इसमें सबसे बड़ी बात है कि इस परीक्षा में भाग लेने के लिए आपको तीन बार ही मौका मिलेगा। ठीक है दोस्तों, और इस तरह आरक्षण से संबंधित भी बातें बताई गई है। सबका कोड दिया गया है मुख्य रूप से कि किस कैटेगरी का कौन सा कोड भरा जाएगा, वो भी है कि अनारक्षित के लिए एक है, पिछड़ा वर्ग महिला के लिए छः है। इस तरह सब देख लेना। मुख्य रूप से है कि इसमें जो कागजात लगेंगे वह मैट्रिक, इंटर, ग्रेजुएशन, पीजी जो भी है वह सारे के मार्कशीट और सर्टिफिकेट होना चाहिए। साथ में जातीय, आवासीय आय, E W S, creamy layer, S C S T को क्रीमी लेयर की ज़रूरत नहीं है, आदि चाहिए। ठीक है दोस्तों, और जो भी आप ऑनलाइन के समय डॉक्यूमेंट लगाएंगे वही आपको आयोग के सामने जब भी बुलाया जाएगा प्रस्तुत करना होगा। उसके बाद दिया गया है कि पैसे कितने लगेंगे, तो अनरिजर्व को सात सौ पचास है, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए दो सौ है। इस तरह ऑनलाइन आवेदन जो है वह शुरू होगा पंद्रह जून दो हज़ार तेईस से और अंतिम तिथि जो है वो बारह जुलाई दो हज़ार तेईस है। ठीक है दोस्तों, और इसमें एक और बात बताई गई है कि अगर आपको किसी कारण से अगर एप्लीकेशन गलत हो जाएगा तो आप कैंसिल कर सकते हैं, लेकिन पुनः दोबारा आपको पैसे भरने होंगे।
ठीक है दोस्तों, आगे आप लोग डाउनलोड करके विस्तार से इसको पढ़ सकते हैं। थैंक्स दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें।